आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे विंडो ऑब्जेक्ट के बारे में। हम देखेंगे कि बॉम क्या होती है, DOM क्या होती है और ब्राउज़र में कौन-कौन से JavaScript के कोर फीचर्स आप लोग को देखने को मिलते हैं। बॉम होती है ब्राउज़र ऑब्जेक्ट मॉडल और DOM होती है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, जो कि आपके HTML page को पूरे एक डॉक्यूमेंट ट्री की तरह दिखाती है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, देखते हैं कैसे बॉम, DOM और JavaScript के कोर फीचर्स ब्राउज़र की विंडो में काम करते हैं। Let's get started. तो गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि अलर्ट, प्रॉम्प्ट और कंफर्म किस तरह से काम करते हैं, और हमने ये भी देखा था कि क्या इनकी डिसएडवांटेजेस हैं। देखो, सिंप्लिसिटी के लिए तो आप लोग इस्तेमाल बिल्कुल कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, आप डेफिनेटली इनको इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो इनका है वो ये है कि स्क्रिप्ट के एग्जीक्यूशन को पॉज कर देते हैं ताकि यूज़र इंटरेक्ट कर सके। तो जो स्क्रिप्ट है आपकी, JavaScript है, वो पॉज हो जाएगा उसका एग्जीक्यूशन, और जब तक वो विंडो डिसमिस नहीं की जाती तब तक आप लोग जो है बिल्कुल भी एज अ यूज़र इंटरेक्ट नहीं कर सकते पेज से। अ, दूसरी चीज़ ये कि आपकी जो एग्जैक्ट लोकेशन होती है इस मॉडल की वो आपको नहीं मालूम क्या होती है, वो ब्राउज़र डिसाइड करता है। मोस्ट ऑफ द केसेस में ऊपर से निकल के आता है अलर्ट, कंफर्म और प्रॉम्प्ट, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि ऊपर से निकल के आएगा। फिर एक और चीज़ ये होती है कि आप इसको ज़्यादा मॉडिफाई नहीं कर सकते। अगर आप चाहते हैं इसमें मॉडल लुक्स डालना तो वो आप नहीं डाल सकते। तो ये कुछ लिमिटेशंस हैं। आज हम बात करेंगे बॉम और DOM की। ये बॉम वो फटने वाला बॉम नहीं है, और विंडो ऑब्जेक्ट की भी बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जल्दी से एक Repl बना लूँगा HTML, CSS और JavaScript का इस्तेमाल करते हुए, और इसका नाम मैं रखूँगा 28 अंडरस्कोर और विंडो और उसी के साथ साथ बॉम और उसी के साथ साथ DOM, ठीक है। विंडो के डब्ल्यू को स्मॉल कर लेते हैं क्योंकि जो विंडो ऑब्जेक्ट होता है वो स्मॉल डब्ल्यू से होता है। और यहाँ पर मैंने जो है क्रिएट कर ली है अपनी Repl, ठीक है। अब मैं आप लोगों को दिखाना ये चाहता हूँ, इसको नई टैब में खोलता हूँ पहले। दिखाना मैं आप लोगों को ये चाहता हूँ कि विंडो ऑब्जेक्ट क्या होता है। अगर मैं यहाँ पर अपनी स्क्रिप्ट के अंदर देखो, एक फास्टेस्ट वे जो है वो यहाँ पर आ, स्क्रिप्ट को लिखने का है स्क्रिप्ट टैग का इस्तेमाल करके, बट क्योंकि ये स्क्रिप्ट ऑलरेडी एडेड है हम यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा कंसोल डॉट लॉग विंडो, ठीक है। सेव करूँगा और इसको जब रिलोड करूँगा और अपने कंसोल को खोलूँगा तब आप लोग देखो यहाँ पर विंडो ऑब्जेक्ट मेरा प्रिंट हो गया। अब इसके अंदर अलर्ट होता है, ATO भी होता है, ब्लर होता है, बहुत सारे मेथड्स होते हैं, लेकिन हम लोग बात करेंगे कुछ मेथड्स की जो कि आप लोग को पता होनी चाहिए, ठीक है। विंडो एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट होता है, मैंने जैसे कि नोट्स में आप लोगों के लिए लिखा हुआ है, we have following when JavaScript runs in a browser. Window object होता है, इसके अंदर DOM है, बॉम है और JavaScript के कोर फीचर्स हैं, ठीक है। ये ग्लोबल ऑब्जेक्ट है तो आप लोग को window dot console dot log लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैंने ये कंसोल डॉट लॉग लिखा है तो मैं चाहूँ तो window dot console dot log भी लिख सकता हूँ, कोई भी ऐसी बात नहीं आएगी। विंडो यहाँ पर देखो मुझे देखने को मिल गया, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पर लिखूँ सिर्फ let us से अलर्ट, मैं अलर्ट की जगह विंडो डॉट अलर्ट भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो सब कुछ विंडो ऑब्जेक्ट के अंदर ही आता है, JavaScript के अंदर जो भी कुछ होता है ये आप लोग को मालूम होना चाहिए। तो हमने ये चीज़ सीखी कि विंडो एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट होता है। अब बॉम और DOM की काफ़ी बात की जाती है। देखो वैसे तो JavaScript अगर आपको आती है, कोड लिखना आता है, तो बॉम और DOM क्या है ये मैटर नहीं करता अगर आपको नहीं मालूम, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि बॉम और DOM क्या है ये अगर आप लोग को मालूम है तो आप लोग की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। कोई अगर आपसे कह दे कि DOM में ये होता है, बॉम में ये होता है, तो आप समझेंगे कि सामने वाला क्या बात कर रहा है। तो जो DOM होता है वो होता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, यानी कि आपके पूरे HTML page का एक ऑब्जेक्ट बन के उसको डॉक्यूमेंट नाम दे दिया गया है। दोबारा बोल रहा हूँ, आपके पूरे HTML page को एक JavaScript ऑब्जेक्ट बना दिया गया है और उसको डॉक्यूमेंट नाम दे दिया गया है। तो अगर मैं यहाँ पर मान लो मैं ऑल्ट शिफ्ट बॉटम की दबाऊँ, डाउन एरो की, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा विंडो डॉट कंसोल। विंडो लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करूँगा इसको, मैं जस्ट आप लोग को बता रहा था डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट को मैं विंडो डॉट डॉक्यूमेंट भी लिख सकता हूँ, विंडो ग्लोबल ऑब्जेक्ट है जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था। इसको सेव करूँगा, रिलोड करूँगा यहाँ पर, और आप लोग यहाँ पर देखोगे डॉक्यूमेंट आ गया। अभी डॉक्यूमेंट क्या है? ये डॉक्यूमेंट है इसका JavaScript रिप्रेजेंटेशन। मैं आपको दिखाता हूँ। इसको मैं खोलूँगा तो यहाँ पर लोकेशन है, यहाँ पर एक्टिव एलिमेंट है, यहाँ पर एडॉप्टेड स्टाइल शीट्स हैं, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी करूँगा तो मेरे पेज की बॉडी आ जाएगी, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, आप देखो ये सब यूज़ की जा सकती हैं। Document dot next sibling use किया जा सकता है और नोड टाइप भी यूज़ किया जा सकता है, और भी बहुत सारे मेथड्स हैं जो कि यूज़ किए जा सकते हैं। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो पूरी लिस्ट आ गई है। लेकिन मैं यहाँ पर आप लोगों को डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी प्रिंट करके दिखाता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी को प्रिंट करूँ तब आप लोग यहाँ पर देखोगे कि बॉडी प्रिंट हो गई है, और बॉडी के अंदर आप देखो बहुत सारे मेथड्स हैं, फर्स्ट चाइल्ड है, फर्स्ट एलिमेंट है, और भी हम लोग क्या कर सकते हैं, DOM को मैनिपुलेट कर सकते हैं। DOM के अंदर के एक एलिमेंट पर क्लिक करो तो क्या होगा, DOM के अंदर कोई एलिमेंट आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वो कर सकते हो। इसका नेक्स्ट सिबलिंग क्या है, फर्स्ट पेरेंट क्या है, लास्ट चाइल्ड क्या है, ये सब चीज़ें जो है आप लोग पता लगा सकते हैं। तो ये काम जो है आप लोग बड़े प्यार से कर पाओगे अगर आप लोगों को डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल मालूम है। हम लोग देखेंगे आने वाले वीडियोस में कि किस तरह से हम लोग एक पर्टिकुलर एलिमेंट को टारगेट करके उस पर क्लिक लिसनर्स लगा सकते हैं, इवेंट्स को लिसन कर सकते हैं। बट ये डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल आप लोग को पता होना चाहिए कि ये होता है पूरा डॉक्यूमेंट एक JavaScript ऑब्जेक्ट के तौर पर। Window object represents browser window and provides methods to control it. It is a global object. जो विंडो ऑब्जेक्ट है वो एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट है और ये आप लोगों को एक तरीका प्रदान करता है आपकी पूरी ब्राउजर विंडो को कंट्रोल करने का। एक, एक ग्लोबल ऑब्जेक्ट है ये। तो मैंने यहाँ पर DOM के बारे में लिखा हुआ है, represent the page content as HTML। Document dot body आपकी पूरी पेज की बॉडी को एज अ JavaScript ऑब्जेक्ट दिखाएगी। आप लोग स्टाइल्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। जैसे अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ document dot body dot style, अब मैं इसकी C S S styles change कर सकता हूँ और मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ background is equal to red, तो इसका कलर रेड हो जाएगा। आपको रिलोड करके दिखा दूँ, आप देख रहे हो उसका बैकग्राउंड कलर रेड हो गया। अगर मैं इसको येलो करूँ तो इसका बैकग्राउंड कलर येलो हो जाएगा। मैं इसको रिलोड करके दिखा दूँ आपको। तो इस तरह से आप लोग जो है स्टाइल चेंज कर सकते हो। अगर आप लोग को CSS आती है तो ऑलमोस्ट सारी CSS प्रॉपर्टीज़ आप लोग JavaScript से चेंज कर सकते हो। अब आप में से कई लोग सोचोगे कि यार मैं JavaScript से क्यों चेंज करूँ, मैं JavaScript से चेंज क्यों करना चाहूँगा। तो उसका आंसर यार देखो ये है कि JavaScript से आप चेंज इसलिए करना चाहोगे क्योंकि कभी-कभी हम लोग यूज़र ने क्या किया है, कौन सा इवेंट चल रहा है, उसके आधार पर चेंज करना चाहेंगे कुछ प्रॉपर्टीज़ और कुछ वैल्यूज़ को, ठीक है। जैसे कि आप चाहोगे, अगर मान लो आप चाहते हो कि यूज़र ने कुछ ऐसा कर दिया कि आपको जो बैकग्राउंड है पेज का उसको चेंज करके लेट अस से कुछ येलो करना है या फिर कोई एक इमेज लगानी है, तो आप लोग JavaScript की सहायता से लगा सकते हो। तो आप डायनामिकली स्टाइल शीट्स को तो चेंज कर नहीं सकते जाकर। मान लो आप चाहते हो कि किसी यूज़र ने एंटर किया येलो और आपका जो बैकग्राउंड है पेज का वो येलो हो जाए, तो आप स्टाइल शीट तो आप चेंज कर नहीं सकते जाकर। स्टाइल शीट तो आपकी जो स्टाइल डॉट CSS में स्टाइल्स लिखे हुए हैं वो कांस्टेंट रहने वाले हैं। JavaScript दिमाग होता है एक वेब पेज का। JavaScript वेब पेज को किस तरह से क्या लॉजिक यूज़ करना है इस चीज़ को कंट्रोल करता है। तो वो चीज़ जो है यहाँ पर आप लोग इस तरह से कर सकते हो, ठीक है। तो JavaScript के थ्रू CSS में आप लोग मैनिपुलेशन कर सकते हो, बट इस तरह से बैकग्राउंड कलर चेंज करना रिकमेंडेड नहीं है। ये चीज़ें आप तब यूज़ करोगे जब आप चाहोगे कि यूज़र के किसी एक्शन पर कोई काम हो, ठीक है। I hope that is clear and I hope कि आप लोग समझ रहे होंगे मैं किस बारे में यहाँ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है। सो आगे मैं बढ़ूँगा और आप लोग को अब बताऊँगा BOM के बारे में, जो कि है browser object model. Browser object model represents additional objects provided by the browser, कि और एडिशनल ऑब्जेक्ट्स अगर आप लोगों को चाहिए होस्ट एनवायरनमेंट पर कुछ और मैनिपुलेशंस करनी है। जैसे कि मान लो मैं चाहता हूँ कि यार जैसे ही किसी ने कोई एक एक्शन किया, मान लो किसी बटन पर क्लिक किया यूज़र ने तो वो चला जाए गूगल डॉट कॉम पर, किसी दूसरे बटन पर क्लिक किया तो वो चला जाए फेसबुक डॉट कॉम पर, ठीक है। तो मैं इस तरह के काम करा सकता हूँ BOM का इस्तेमाल करके। इनफैक्ट जो हमने अलर्ट कंफर्म और प्रॉम्प्ट देखे थे वो BOM के ही हिस्सा थे, ब्राउज़र ऑब्जेक्ट मॉडल के ही हिस्सा थे। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि अगर आप नोड जेएस यूज़ कर रहे हो तो अलर्ट कंफर्म और प्रॉम्प्ट शायद आप लोग यूज़ अच्छे से नहीं कर पाओ, ठीक है। तो अलर्ट कंफर्म और प्रॉम्प्ट ब्राउज़र में काम करते हैं, वो ब्राउज़र ऑब्जेक्ट मॉडल है जो कि एडिशनल ऑब्जेक्ट जो कि आपका होस्ट एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहा है उसका एक हिस्सा है। तो BOM क्या है, कुछ एडिशनल ऑब्जेक्ट्स जो कि आपका होस्ट एनवायरनमेंट प्रदान कर रहा है आपको। अब होस्ट एनवायरनमेंट आप लोग सोचोगे यार हमेशा ब्राउज़र ही रहेगा, नहीं, ये सच नहीं है। अगर मेरे पास ये फ़ोन है, ठीक है, अगर ये फ़ोन है मेरे पास, एक्चुअली ये चार्ज हो रहा था और मैंने जो इसको खींच लिया इसका तार। अब मान लो ये फ़ोन है, ठीक है, और ये JavaScript को रन कर रहा है, तो होस्ट एनवायरनमेंट क्या होगा, होस्ट एनवायरनमेंट ये फ़ोन हो जाएगा उस कोड के लिए जो कि रन हो रहा है। तो हो सकता है कि ये होस्ट एनवायरनमेंट कुछ और एडिशनल ऑब्जेक्ट्स को प्रोवाइड करे। तो अगर ऐसा होता है तो क्या होगा कि आप लोग उस होस्ट एनवायरनमेंट के द्वारा प्रदान किए जाने वाले ऑब्जेक्ट्स को यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ अलर्ट और यहाँ पर लिखता हूँ हैरी, ठीक है, और मैं कुछ इस तरह से करता हूँ तो ये आ जाएगा। ये तो आप सभी जानते हैं और आप लोगों को लग रहा होगा यार ये तो पता है, लेकिन ये BOM का हिस्सा है। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ location dot H ref is equal to और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ H T T P S CodeWithHarry dot com लिख दिया मैंने, ठीक है। तो ये मुझे CodeWithHarry dot com पर रीडायरेक्ट कर देगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो ये बॉम्ब का ही हिस्सा है, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा है मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, और सब लोग नोट्स को ज़रूर एक्सेस कर लेना। और नोट्स जो है चैप्टर सिक्स जो है अभी यहाँ पर कंप्लीट हो गया है, मैं आप लोग को बता दूँ, तो नोट ज़रूर एक्सेस कर लेना आप सभी के सभी। और अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर सिक्स से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, तो उसको भी ज़रूर देखना ध्यान से, क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और JavaScript की Playlist अगर बाय एनी चांस किसी ने अभी तक एक्सेस नहीं करी तो यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करें, यहाँ क्लिक करके सेव करें। और Playlist से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नोट्स, नोट्स को ज़रूर एक्सेस करो यार, क्योंकि नोट्स आपके पास होंगे तो जितना भी कुछ मैंने लिखा है वो आप लोग यहाँ पर जो है पढ़ पाओगे। प्रिंट आउट निकलवा लो यार, बहुत सस्ता होता है, अपनी नज़दीकी ज़ेरॉक्स वालों के पास जाओ, सस्ते में डील करो उनके साथ, ठीक है, और निकलवा लो। मैं आपको एक ट्रिक और बताता हूँ, मैं जो बहुत पहले करता था और करने की ज़रूरत है नहीं वैसे, बट मैं आपको पर्सनल बताता हूँ कि यार मुझे थोड़ा बहुत, मेरे पास पैसे जब नहीं होते थे और मुझे प्रिंट आउट निकालना होता था किसी भी चीज़ का, तो मैं क्या करता था कि एक पेज पर आठ आठ निकलवाता था पेजेस। जैसे कि एक पेज यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, चार चार करके आठ निकाल सकते हो आप, आप तीन तीन करके नौ निकाल सकते हो। तो वो वाली ट्रिक का मैं इस्तेमाल करता था। तो एक पेज को दोनों साइड से भी प्रिंट कराता था और यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नौ और नौ अट्ठारह, यानी कि एक रुपये के पेपर में मैं अट्ठारह पेजेस को प्रिंट कर लेता था। तो हाँ, ऑब्वियसली उसके ड्रॉबैक्स हैं कि छोटा हो जाएगा, दिखेगा नहीं आपको, आपकी आंखों पर स्ट्रेन पड़ेगा, वो तो है ही यार, ठीक है। But something is better than nothing. मैं प्रिंट आउट ना निकलवाऊँ विज अ विज मैं, मेरे पास कुछ हो, ठीक है। तो मुझे हमेशा प्रिंट आउट मैं प्रेफर करता था, उस पर निशान वगैरह लगा लेता था। तो मैं बस बता रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको ये करना है, और अगर आप लोग फुल पेपर प्रिंट करा सकते हो तो उससे अच्छा कुछ नहीं है, ठीक है, जिस मैंने अपने बारे में बताया। सो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने ये Playlist को ज़रूर एक्सेस कर लेना है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.